2018 के एशियाई खेलों में सोनपतर जीत भारत का नाम रोशन करने वाली इस प्रिंटर हिमादास को आधिकारिक रूप से असम पुलिस में शामिल किया गया है इस मौके पर असम के मुख्य मंत्री सर्बानंद सोनवाल ने उन्हें बैज लगा कर सम्मानित किया सम्मान पाकर हिमादास ने कहा मैं असम पुलिस का हिसाब बन कर सम्मानित महसूस कर रही हूँ मैं केंद्री मंत्री किरन रिजिजू का समर्थन करती हूँ आपको बता दे कि असम पुलिस में हिमा को शामिल किया जाने का फैसला दो हफते पहले किया गया था केंदरी युवा मामलो और खेल मंत्री किरन रिजिरूर ने 11 फरवरी को कहा कि असमसरकार दोरा राज में उप पुलिस अधिक्षक के रूप में नियुक्त करने का निल्ड़ा लेने के बाद भी हिमादास देश के लिए खेलना जारी रखेंगी बताया जा रहा है कि हिमा की पोस्टिंग गुवाहाटी में होगी अंतराश्टी ट्रैक इवेंट में सौन पदक जीतने वाली हिमादास पहली भारती अथलीट है 21 साल की हिमादास फिलहाल नेता जी सुभाष नेशनल इंस्टिट्यूट आफ स्पोर्ट्स पटियाला में आगामी टोक्यो ओलंपिक योगिता के लिए जोड शोड से तयारी कर रही है ब्योरो रिपोर्ट नमामी भारत